नमस्ते, अभी का रिव्यू हम करेंगे बॉलिवूड की टॉप टेन मूवीज जिनोंने अपनी पहचान सिव भारत देश में ने लेकिन पुरे विश्व में बनाई है और ये वही मूवीज है जिनोंने बॉलिवूड का डेफिनेशन चेंज करके रख दिया है अगर आप 50 साल बाद भी इन मूवीज को देखेंगे तो भी ये उतना ही इंपक्ट आप पर डालेगी नमबर 10 पे है अब वेनजडे जब सबका विश्वास उठ चुका था बॉलिवूड पर से कि ये सस्पेंड थ्रिलर हॉलिवूड के लेवल की बना ही नहीं सकती है उस टाइम पे इस मूवी ने एंट्री मारी थी तो आगे आने वाली मूवीज ऐसी ही है जिनोंने अपने दमदार परफॉर्मेंस से ओडियन्स की सोच बदल के उनका दिल जीत लिया है 2018 यंग आंत्रप्रेनर सर्वे की अनुसार 40% यूट दर रॉकेट सिंग मूवी को देखे इतने इंस्पायर हुए कि उन्होंने अपनी PCPT जॉब को छोड़के अपना बिजनस स्टार्ट किया नमबर 8 पे है लंच बॉक इस मूवी ने बॉलिवुड के अंदर आर्टिस्टिक मूवी का एक नया दर्वाजा ओपन कर दिया और मैं अपने आपको उन लखी लोगों में से मानता हूँ जिसने बॉलिवुड के ही नहीं लेकिन पूरे दुनिया के सबसे बड़े दो दिगज कलाकार नवाज भाई और इर्फान खान की एक्टिंग परदे के उपर देखी नमबर सेवन पे है बर्फी टॉप टैन लिस्ट की ग्रूप में सबसे क्यूट टेस्ट और सबके दिल के करीब ये मूवी है इस मूवी ने हमें इतना तो जरूर सिखा दिया है कि हम इस दुनिया में जिने एबनॉर्मल समझते हैं वही इस दुनिया में सबसे ज़्यादा नॉर्मल है नमबर सिक्स पे है लगान इस मूवी को ओडियन्स ने ठेटर के अंदर सिर्फ देखा ही नहीं है लेकिन फेस्टिवल की तरह सेलिब्रेट किया है यकीन नहीं होता है कि आशितोष गवारेकर जी की पहली सोलो डिरेक्शन मूवी है ये नमबर फाइव पे आशितोष सर की ही मूवी है जिसका नाम है स्वदेश आज भी कोई इंसान अपने गाव वापस जाता है तो लोग ये ही कहते है स्वदेश देखिए क्या इस मूवी की तारीफ में क्या करूबस ये चोटा सा सीन देख लीजिए साब एगलास पाणिलो ना नमबर चार पे हैं हम सबकी आल टाइम फेवरेट कॉमेडी मुवी हेरा फेरी ये मुवी टॉप टैन लिस्ट में इसलिए डिजर्व करती है क्योंकि किसी इनसान को हसाना सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट होता है आज भी चैनल चेंज करते करते अगर ये मुवी सामने आ गई तो दुनिया में एक इनसान नहीं है ऐसा जो इस मुवी को देखने के बाद चैनल चेंज करते नहीं देवी परशाद नहीं है तुम क्या करोगे सर वो पेरी मचली का क्या हुआ आज वो तो मैं खा गया खा गया हाँ वो मैं मस्त तील में फ्राई करके है वो मैं खा गया अगर बॉलीवुड का म्यूजियम बनाया जाए तो ये मुवी 100% वहां पे रहेगी और उसका रीजन ये है कि बॉलीवुड को मिला के अगर जितना ट्विस्ट और टर्न नहीं बनता है उनके मुवी के अंदर उतना अकेली इस मुवी के अंदर है आप सीट पकड़ के आप पूरे टाइम इसी के बारे में सूचते रह जाएंगे तूने मड़ देखा तूने मड़ देखा तूने मड़ देखा तूने मैं कैसे नमबर टू पे है दे फादर आफ सस्पेंस त्रिलर तृष्यम ये उन मुवीज में से एक है जिनको देखने के बाद शरील ठीटर के भार चला गया था लेकिन दिमाग अभी भी मुवी के अंदर ही था और ये मुवी अपने नाम पे बिल्कुल खरी उतरी है पचास साल के बाद भी आप इस मुवी को देखेंगे ना तो इस मुवी का एक एक दृश्या आपको बिल्कुल याद रहेगा अब नमबर वन मुवी बताने से पहले इन मुवीज का मेंशन तो बिल्कुल बनता है क्योंकि ये टॉप 10 की जो लिस्ट है ना ये बहुत ही छोटी है अर मिसालें दी जाती है बिटा बूली नहीं जाती नमबर वन पे है त्री इडियेट्स अगर किसी अंजान इंसान को बॉलिवुड पता नहीं हो तो सैंपल के तरीके हम उसे ये मुवी दिखा सकते है क्यों क्योंकि इस मुवी के अंदर म्यूजिक अच्छा है, कॉमेडी है, इमोशनल है, सोशल मेसेज है, इंस्पिरेशनल है, लोकेशन बहतरीन है, स्टोरी बहुत अच्छी है, एक्टिंग धासू है तो ये मुवी एक कम्पलीट पैकेज है त्री इडियट्स को हॉलिवुड के अंदर और एशियन कंट्रीज के अंदर भी रीमेक किया है और इस मुवी में चतूर रामलिंगन का वो एपिक स्पीच आप सभी को याद होगा इस मुवी के पहले हमें पता भी नहीं था कि लदाग भी हमारे देश का एक हिस्सा है लेकिन इस मुवी के बाद लदाग टूरिजम के अंदर 30% से सीधा 300% में बड़ोतरी आई है इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि आप लोगों के लिए टॉप टेन वेब सीरीज की लिस्ट टॉप टेन अंडररेटेड मुवी की लिस्ट भी बहुत जल्दारी है थांक यू सो मच लव यू टेक केर बबाई